नमस्कार बहुत स्वागत है अब सुभी का आपके साथ मैं पल्लवी रवी इंद्र सिंग मुल्टी की शुरुबात करेंगे जैपुर से आरे बड़ी ख़बर के साथ SMS अस्पताल में वेवस्था जो है पूरी तरीके से बदहाल हो चुकी है साथ विंग सेकेंड में सुधरे अभी तक हालात नहीं है डॉक्रस ड्यूटी रूम में बताया जारा की पानी टपक रहा है कल कमरे में शॉर्ट सर्किट हुआ था जिसकी वज़े से बताया जारा हरकम मत गया था अस्पताल में अब अब अबस्थाओं का अंबार जो है वो लगा हुआ है ऐसी जानकारी सामने निकल कर आप आ रही है तो इस वक्त की बड़ी खबर जयापूर से आप तक पहुचा रहे जापर साउथ विंग सेकेंड में अभी तक हालाद जो है वो सुधरे नहीं है कहीं प्लास्टर जो है वो उखुडने लगा है तो कहीं छतों से पानी टपक रहा है जिसकी वज़े से मरीज को परेशान होती ही है और इसके साथ साथ जो परजन उनके वहाँ पहुचे हैं वो भी परेशान है जानकारी ये सामें निकिल कर आप आई है कि कल ही शॉर्ट सरकिट हुआ था अस्पताल में और आज जो है पानी टपक रहा है अस्पताल में और दर सपोर्टरा में बारिश जो है लोगों के लिए आफ़त बनती जा रही है पोलिस थाना परिसर में दो-दो फीट पानी भरा हुआ है राद भर सो नहीं पाए हैं पोलिस के जवान ऐसी जानकारी है बताये हो जा रहा है कि तैसील कार्याले सपोर्टरा पानी में पूरी तरीके से जूब चुका है सरकारी राजस रिकॉर्ट पानी में जूबने से नस्ट होने के कगार पर पहुँच चुके इस वक्त की बड़ी खबर आपको टेलिविसेन स्क्रीन पर तैसील कार्याले पानी पानी हो चुका है बताये जा रहा है कि भवन जरजर होने से बड़ा हाथसा होने का अंदेशा भी लगातार बना हुआ है चत से टपकता पानी और गिरते प्लास्टर से बड़ा हाथसा हो सकता है और इसके लिए लोगों को डर भी सताने लगा तैसील दाग नवल किशोर शर्वा ने उच्चा धिकारियों को इससे अवगत करवा दिया है निजले इलाकों के घरों में पानी भरने से लोग परिशान हो रहे है जमा जमबारिश से शहर की सड़ के लबालब है काली सील बांध पर साड़े चार फिट चादर चल रही है पानी की और दस ये सुधान श्पंत के निरदेश पर प्रशासन पूरी तरीके से हाई अलड़ पर आ चुका है जल भराओ के कारण कई जिलों में जन जीवन पूरी तरीके से अस्त्रस्त है गंगापूर करॉली हिंडोन में पेजल आपूर्थ ठप हो चुकी है कई पंप हाउस बारिश के कारण जलमग्न हो चुके है गंगापूर में एक दरजन से ज़्यादा चूब बिल जलमग्न है और वहीं करॉली साइड काई शेहरों की पेजल सप्लाई भी आप जो है बह चुकी है पेजल आपूर्थ बादित होने पर जल्ड़ाय प्रशासन सतर्क हो चला है अलंकि ताकि लोगों को कम से कम पीने का पानी सच जो है वो मिल सके और यहीं वज़े है कि सतर्क हो चुका है पेजल आप पूर्थ बादितना हो इसके लिए जल्ड़ाय प्रशासन लेकिन लोगों को परेश्वानी इस बीच जरूर झेलनी पड़ रही है बारिश पर बताया जा रहा है सिये सुधाश्पन के रदेश पर पुर्शासन हाई अलेट हो चुका है ववस्थाओं को दुरुस्त करने की कोशिश की जा रही है भारी बारिश की वज़े से अब ववस्थाओं का अमबार है जादा जानकारे लेंगे समधता राकेश हमारे साथ टेलिफॉन लाइन पर जूट रूट है राकेश बारिश से हाल बेहाल है लेकिन इस वक्त लोगों को पीने के पाने की भी चिंता सताने लगी पूरी राजस्तान में अतीव रश्टी के कारण जन जीवन अत्कास हुआ है इससे पेजल आपूर्ती लगमक कई शहरों में ट्थप हो चुके है उसके बाद पानी की सबलाई पूरी तरह ठप है हिंडोन और करोली में भी पेजल आपूर्ती ठप है तो सरकार ने सक्त निर्देश दारी किये हैं कि जल्दाए बाद की जो अधिकारी हैं वो तरन टैंकर से ट्रांस्पोर्टेशन की पानी की विवस्ता सुनिचित करें और चुकि अभी बारिस का मौसम है इस्थानी पानी वो दूसित हो सकता है तो शुद्ध पानी जो टंकियों है पेजल पीएचडी की भरा हुआ है वो पेजल आपूर्ती के लिए सप्लाई किया जाना है ताकि इससे मौसमी बीमारिया ना बनें ताती जो जैपूर से भी जल्दाए भाब के अत्रिक्त मुक्यव्यंता प्रभावित हो रही है वो किसी तरीके से बिक्राव ना हो लागा जा सके यही वजह की प्रशासन अलर्ट है बहुत शुक्रिया राकेश जानकारी पहुचाने के लिए उदर अलवर शहर में विवाहिता बीना जाटव ने घर में फासी का फंदा लगा कर अपनी जान दे दी है पियर पक्ष ने दहे जट्या का मामला दर्ज करवाया दूसरी तरह पुलिस ने मृतका का पोस्त मातम करवा कर शाओ परजनों को दे दिया दादरगाओ निवासी बीना जाटव और पती श्वेर सिंग के भी कहा सुनी हो गई थी और इसके बाद पतनी ने बताया जा रहा है कमरे में फासी का फंदा लगा लिया अब जाट करना जे पीजान श्कुल में परती है यह पहली वार नसस में हो रहा है कि अनसस के इस सब सिवक को सम्भानित कर दाए और यह अने अनसस अधिकारी अरुन चीशन में बताया था दिल्ली के लाल के लिए पर सुतनतर दिवस कारकरब में बतार अधिती शामिल होने के लिए एक आटो चालक के बेटे को नवता मिला है दरसल एन एसस के सुमसेवक सुमित कुमार को उनके द्वारा पर्यावरन संक्रक्षन और विकास की दिशा में किये गए कारियों के चलते चोयन क्या क्या जब से सुमित कुमार को नवता मिला है तब से उनकी पिता और टो चालक रतनलाल मा और चोटी बहन में बहुत खुशी है सुमित 12 अगस्त को जैपुर से सभी संभाग एक साथ दिल्ली के लरवाना होगी सवाई मादोपुर से बड़ी खबर है नाले में बहने से महिला की जान चली गई नाले में बताया जा रहा है पैर फिसला था और इसी वज़े से या हाथसा हुआ महिला नाले में बह गई थी पुलिस ने शफ कबजे में ले लिया है और उसके बाद मूर्शी में रखवाया गया पोस्मॉटम किया जोएगा और उसके बाद परजुनों को सौप दिया जाएगा शफ तो बड़ी खबर सवाई मादोपुर से आपकी तो लिवसम स्क्रिंग पर जहां पर नाले में पैर फिसल गया एक महिला का जिसकी वज़े से महिला पह गई और महिला के बखी हो थी कि यह पोलिस में शफ को कब से लिए गया है जिसे घर में सो रहा परिवार बाल बाल बचा हमले में मकान के बाहर लगी फैंसी लाइट जो थी बताया जा रहा है उसके शीशे तूट गए दो बदमाशों के खिलाफ मामला दर्श किया गया बदमाशों की जलगी रफतारी को लेकर नकरपाइल का चूर्मेंस सही तक्री कोषियों ने इसको सचीन है एक सची है इन्होंने तो और एक और राम जिलान इन्हों के तीन-चारौन मिलिक पत्राओ गया घर पर बुर्देरे बाते मारे हैं काल उस्तार की है तो तोड़ फोड़ की है फेफरार हो गी ये दस-पंद्रा बिन पहले इनके को जबीनी विव क्यारोप में भी गिरफदार किया था हूं को पिरों के खिलाब विदिक कारवाई करके चाला नहले में सब्मिट किया है कोड़ पुतली जिले के बहरोड के जखराना में पांच अगस्त को टोल प्लाजा पर बदमाशों ने तोड़ फोड कर लूट की वारदात को अंजान दिया पुलस ने कारवाई करते हुए दो और बदमाशों को गिरफदार किया मामले में अब तक तीन बदमाश गिरफदार हो चुके हैं साथी एक नाबाली को भी पुलस ने निरुद कर लिया है उदर बासवाडा के राज तालाप शित में चूरी और चेन स्नेचिंग की घटना आए दिन लगतार बढ़ती जा रही है ऐसी एक चेन स्नेचिंग की घटना लोधा तालाप के पास हुई मंदिर दर्शनकर घर लोट रही महिला के साथ बताया जा रहा है इस घटना को अंजाम दिया गया इस दोरान दो बदमाशों ने पीड़ता के गले से चेन तोड़कर फरार भी हो गए हैं राज़तालाप पुलस ने मामला दर्श कर लिया आरोपिन के दलाश की जा रही घर घर तरंगा अभियान को सफल बनाने के लिए केंडरी कानून मंत्री अरजुना मेगवाल ने आज बाफना स्कूल में छात्रोट संग तिरंगा लेकर इसका महतू उन्हें बताया है घर घर तरंगा अभियान की उन्होंने इसी के साथ शुरुवात कर दी इस मौके पार UIT के पूरवध्यक्ष महाविर राका CEO PS वहरा पवन महनोत सईद बड़ी संक्य में छात्र और स्टाफ मौजूद रहा देश ने पिच्चतर में वर्ष में अपने आजादी की पिच्चतर वर्ष में परविश किया तो आजादी का अमर्त महोत सोब मनाय गया था और उसका जब समापन हुआ तो एक अभियान चला था हर घर तिरंगा अभियान और उसी स्रंकला में अब 15 अगस्त आ रहा है तो हम बारा तेरा चब्दा ये तीन दिन पूरे देश में हर देश वासी से ये अपील करेंगी कि वो अपने घर प पर तिरंगा फेराएं तो आज जो बापना स्कूल में यहां गंगाशेर में कारिकरम हुआ उसमें जो स्टूडेंट हैं यह पढ़ने वाले उनके हाथ में तिरंगा दिया गया हमारे जो युवाइटी के पूर्वे अध्यक्स है महावी रंका जी की और से और यह यहां स्क सवाए मादो पर जिले में भारी बारिश के वज़े से लगातर हालाद बिगरते जा रहे हैं जुसके चलते कई जगों पर विकट हालाद भी पैदा हो गए जिले की नदिया नाले तेज भाव के साथ उफान पर आ चुके बांधो तालाबों में पाने की आवक्स जादा है लगातर तेज जोरी बारिश लोगों के लिए परिशानी का सबब बनती जा रही मूसलाधार बारी बारिश का दोर लगातार जारी है सबाय मादूपुर जिले में बीते 24 घंटों से लगातार तेज बरसात हो रही है आप मेरे पीछे भी देख सकते हैं कि इस सीजन में जो लगातारी है जो पिसले 48 घंटों से बारिश का दोर जो चल रहा है उसमें पहली पर देख सेक्ते हैं कि यह यह रहा है। वोग ऑप नदियां करने करें चरद लिफशा वंड नाला के हुआ है pass पार भरने की जो सूर्शना है वह भी लगातार भी लगातार मिल रही है इसके लाबा कही गाओं से जो संपर्क है वो कट गया है कई जो रप्टों पर जबर्दस्तर के से पानी आ रहा है तो उससे भी कई गाओं का संपर्क गया है शेरपुर खिल्सिपुर्च की तरफ से जो रप्टा जो चलता है उसके पर जबर्दस्तर के से पानी चलता है तो उससे लगवग दो दरजन से अधिक गाउं का समपर कट गया है वनास दधी के अंदर जो लगातार पानी आ रहा है उस पानी से भी लगवाग तीन दरजन गाउं का समपर लगातार कटा हुआ है और मूसलाधार हारी बारिश का जो दोर है उस सवाई-मादू-पूर जिले में अन्वरत जारी है गिरी राज शर्मा न्यूजटिन सवाई मादोपर। पर होता है सावन के सौमवार पर लोगों की इतनी भीड लगती है कि मानों मेला लगा हो यहाँ पर तक्रिबान 400 साल पुराना या शिवाले हैं जिसके साथ कई पौराडिक कथाई भी जुड़ी हुई है। पर आपको खास सिवाले लेकर के आए हैं जहां की महिमा प्रमपार है जहां की माननेता खास है। कुबल नदी के तट पर माचर्मन मती के तट पर बावा भुलेनात का खास स्थान है राज राजिश्वर मंदिर और खास तस्वीर खास यहां की माननेता और करीब करीब 400 साल पुराना ये सिवाल है। दूर दूर से भक्त भगवान बोलेनात के दर्वार में हाजरी लगाने के लिए आते हैं भगवान बोलेनात के दर्सन के लिए आते हैं और खास बात ये कि पुरे सावन में दूर दूर से स्रधालू यहां पर आकर के भगवान बोलेनात के दर्सन करते हैं भगवान बोलेन राज राजिश्वर अब यह तो गयागे अच्छी महिमा है दो दरास से बहुत से लोग आते हैं यहां किया सावन के महिने में आते हैं इसमें आते हैं मासी रातरी पर वीड़ लगी रहती है स्रद्धालों से बात करेंगे जो कि यहां पर निरंतर भगवान भोलिनात के दर्वार में हाजरी लगाते हैं कितनी बड़ी मानेता है भगवान भोलिनात राज राजिश्वरी के भगवान राज राजिश्वर खाफी पुराणा सिम्मंदिर है यहां पर मैं निवेत रूपस पर चोई जगंटी के रामायन चलती है और के सवी लोग अपने अपने आप में नौ देवी यह मनियों ही इसके अंदर नाग देवता वने हुए इसके अंदर यह अधूद मूर्ति है अधूद भगवां के संगार होता है तो सावन का महीना अधूद यह प्रतिमा है नौ देवियां इस सिबलिंग पर है इसके साथ में खास इसकी वानिता और पूरे सावन के महीने में भगवान भोलेनाद के इस दरवार में लोग दूर से खेचे चुले आते हैं हिमाल्चू में तल न्यूज एटीन टूंक में जिला कलेक्टर के लेट लतिफी के चलते स्कूली बच्चों के अभिभावकों को दोहरी परिशानी का सामना करना पड़ रहा अबिभावक बच्चों को छोड़ने के लिए पहुच चुके थे और वहाँ पर बच्चों को छोड़ने के बाद जानकारी है सामने निकल कर आ पा रही है कि जब अब भावक घर वापस चुले गया है तो इसी दोरा जिला कलेक्टर की वज़े से ने यहाँ पर छुट्टी की घोशना कर दी क्योंकि प्रोदेश में बदा चुले भारी बारिश का सामना लोगों को करना पड़ रहा है और किस खासतोर से सतर्टा बनाया रख्या और यहीं वज़े है कि कई इस्थावनों पर कुछ चुछी स्कूलों में छुट्टियों की घोशना भी कलेक्टर के दौरा की गई है और यहाँ पर भी यहीं देखनों के मिला था हालागि कि इस से अब भावक परिशान हुए जैपूर में सरकों पर जलभराओं का जैजा लिया है हमारी समवधता महिमा ज़न ने देखिया आज हम बारिश का दौर जा रही है इस सबक्त तौक फार्टा खुलिया के पैस में मौझूद हुजा तस्विरों के जरिये में आपको दिखाऊंगे कि बारिश से सडकों के क्या हालात है आमजन कैसे परिशान हो रही है और ट्राफिक की व्यवस्था जो है यहाँ पर हमें देखने को नहीं मिल रही है यह तमाम तस्विरे बया कर रही है कि राजधानी में बारिश के चलते हालात बेहाले देखे बाइक से एक एक इंच सडक पर पानी भड़ चुका है हलंकि अभी बारिश शुरू ही हुई है लेकिन स्टेज बारिश से लोग परिशान बेहत नज आ रहे हैं सडके जाम हो रही है अंडपास फुल हो चुके है और नाले भी उपान पर नजर आने लगे हैं ऐसे में पूरे दिन पर अगर बारिश ऐसे ही जारी रहती है तो राजधानी में हालात बिगड सकते हैं ऐसे में हमें प्रसाशन भी चप्पे चप्पे पर मौजू पूरे दिन बर बारिश का दोर बता जा रहा है कि ऐसे ही लगाता जारी रहेगा अभी भी सडकों पर एक इंस जो है बारिश का पानी जमा हो चुका है ऐसे में ट्राफिक को निकलने में बहुत जो है हिंडन बर की एक नई रिपोर्ट आई है इस रिपोर्ट में सेबी के मौझूदा च्वेयरमेन मादभी पूरी बुच और उनके पती धावल बुच पर वित्ते अनमित्ता का बड़ा अरोप लगाया किया इस रिपोर्ट की वज़े से राजनिती गलियारों में सियासी वार प पीते साल अदानी गुरुप को लेकर अपने रिसर्च रिपोर्ट जारी करने के बाद अब अमेरिकी शॉर्ट सेलर फॉर्म हिंडन बॉग ने नया दावा किया है हिंडन बॉग ने अब सेबी चीफ और उनके पती पर गंभीर आरोप लगाए है हिंडन बॉग के दावे में कहा गया है कि जिस आफशोर फंड में अदानी का स्टेक है उसी आफशोर फंड में सेबी प्रमुक मादभी पुरीव बुच और उनके पती धावल बुच का स्टेक है हिंदन बॉग के आरोपों को सेवी की चेपवसन और उनके पती ने सिरे से खारच करते हुए बेबुनियाद बताया सेवी चीफ और उनके पती की तरफ से जारी बयान में कहा गया है कि सभी आरोप बॉखलाहट और बदले की भावना से प्रेरित हैं हिंदन बॉग की रिपोर्ट सच्चाई से परे है वहीं अडानी ग्रूप ने भी हिंदन बॉग के आरोपों को नकार दिया अडानी ग्रूप की और सिजारी बयान में आरोपों को दुर्भावना फोन और पूर्वाग्रवाला बताया गया हिंदर्बोग के दावों पर अब सियासत भी शुरू हो गई है कॉंग्रिस पार्टी ने सरकार पर सवाल खड़े किये और जेपीसी से जांच की मांग की है वहीं बीजेपी ने पलटवार करते हुए विदेशी संस्थानों का साथ देने पर कॉंग्रिस को घेरा कागत सबके सामने है उसका जवाब दीजिए क्या ये ओफशोर कंपनीज में उनकी इंवेस्टमेंट्स थी या नहीं थी ये तो सबके सामने है ना हाँ या ना का जवाब है ये तो हम सेवी चीफ से भी कोई सवाल नहीं पूछ रहे हम गौतम अदानी से भी कोई सवाल नहीं पूछ रहे हम देश के प्रधानमंत्री से सवाल पूछ रहे है क्या आपकी सरकार जो की बड़ी मुस्तायद मानती है अपने आपको क्या उसको ये जानकारी थी या ही थी ये जॉइंट पार्लिमेंटरी कमिटी से कम में कुछ नहीं मिलेगा जेपीसी होनी चाहिए उसी से इन तमाम सवालों का जवाब मिलेगा जनवरी में हिंडनबर्ग की रिपोर्ट वजट सत्र शुरू होने से ठीक हो गया कि इसका मतलब ये संदे बहुत गहरा हो जाता है कि सीमा पार से विपक्ष के कुछ ऐसे तार जुड़े हुए हैं कि भारत के हर संससत्र के दौरान एक अविवस्था का वातावरन उत्पन किया जाए हिंडनबर्ग का रोप है कि रेगुलेटरी बदलाव नियम कानून ऐसे बदले गए जिससे की सारा का सारा फाइदा रीट्स को हो रहा था और रीट्स में सबसे बड़ा प्लेयर ब्लाक स्टोन था और ब्लाक स्टोन में मादभी बुच जी के पती धवल बुच जी सीनियर सलाकार वरिष्ट अडवाईजर थे वहीं आम आदमी पार्टी ने आरोप लगाया है कि सेवी चीफ को उस भष्ट अचार की जांच की जिम्मेदारी दी गए जिसमें खुद उनका पैसा लगा था आम आदमी पार्टी के नेता संजे सिंग ने आरोप लगाया कि सेवी चीफ और उनके पती ने करूरोर रोपय का घुटा ला किया माधवी पूरी बुच और उनके पती धवल बुच ने लगभग दस मिलियन डॉलर उन्ही फर्जी कंपनियों में लगाये हैं उन्ही फंस में लगाये हैं जिसकी इनको जाज करनी थी यानि जिस ब्रस्टाचार के मामले की जाँच सेवी अध्यक्ष को करनी थी वहीं पर इनका पैसा लगा हुआ है हिंडनबोग रिसर्च ने सेवी चीफ पर आरोप लगाये हैं जिनके न्योक्ति केंद्र सरकार करती है फिलहाल मादभी पुरिव बुच सेवी की चीफ पॉसन है और मार्केट रिएगुलेटर की पहली महिला अध्यक्ष है इसके पहले भी हिंडनबोग रिसर्च ने अदानी समों पर आरोप लगाये थे जिसमें सुप्रीम कोट के निर्देश पर सेवी ने जाच की थी और जनवरी दो हजार चौबीस में हिंडनबोग के आरोपों को खारिच कर दिया था जापुर का रूप करेंगे बड़ी खबर है जो डिये के दो भवनों की फॉल सीलिंग गिर चुकी है बड़ी खबर अब तो पहुंचा रहे है बारिश का पानी आने की वज़े से जानकारी एकी फॉल सीलिंग गिरी है नागरिक सिवा किंद्र की तीसरी मंजिल पर फॉल सीलिंग गिरी है और इसके अलावा जेटिये के भवन में फॉल सीलिंग गिरी है पहली मंजिल पर रूम नंबर 110A में फॉल सीलिंग गिरी है तो इस वक्त की बड़ी खबर आपको टेलेफिसन स्क्रीन पर जहां पर भारी बारिश का असर जो है वो जेटिये में भी देखने को मिल रहा है फॉल सीलिंग गिर चुकी है आलांग कि कितना नुपसान हुआ इसके यहार रुकेंग एक छोटे सी ब्रेक के लिए आप देखते रहे है प्रदेश का नंबर 1 नीज चैनल नीज सिटी इन राजस्थान